अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to my YouTube channel Tartull education. Students, आज मैं 10th class English की pairing scheme share करने जा रही हूँ। pairing scheme के साथ आप लोगों का paper pattern भी कवर होने वाला है, इंपॉर्टेंट chapters भी पता चलने वाले हैं एंड chapters के पेयर भी पता चलने वाले हैं। इस वीडियो में मैं आप लोगों को जस्ट वही chapters बताऊंगी जो आप लोगों ने अपने क्वेश्चन आंसर्स एंड पैराग्राफ्स के लिए करने हैं। सो, सबसे पहले हम लोग MCQs के बारे में डिस्कस करते हैं। हमारे पास टोटल 19 MCQs होते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 में फॉर्म ऑफ वर्ब से MCQs आते हैं और वो 5 होते हैं और उनके 5 मार्क्स होते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 में करेक्ट स्पेलिंग्स होते हैं, वो 4 होते हैं और उनके 4 मार्क्स होते हैं। देन क्वेश्चन नंबर 3 में करेक्ट मीनिंग्स होते हैं, वो 5 होते हैं और उनके 5 मार्क्स होते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में ग्रामर से क्वेश्चंस आते हैं, 5 क्वेश्चंस आते हैं और उनके 5 मार्क्स होते हैं। सो स्टूडेंट्स, MCQs डिस्कस कर लिए मैंने। देन मैं चलती हूँ सब्जेक्टिव की तरफ। सब्जेक्टिव में हमारे पास सेक्शन 1 पहले आता है, वो डिस्कस करते हैं क्वेश्चन आंसर्स का सेक्शन, बाद में सेक्शन 2 डिस्कस करेंगे। सेक्शन 1 में क्वेश्चन नंबर 2 आता है जिसमें हमारे पास क्वेश्चन आंसर्स करने होते हैं। हमारे पास टोटल 8 क्वेश्चंस होते हैं और उनमें से हमें 5 करने होते हैं। उनके लिए जो इंपॉर्टेंट chapters हैं वो आप लोगों को शो हो रहे हैं। आप लोगों ने जस्ट यही chapters करने हैं, मीन्स के इन्हीं के क्वेश्चंस करने हैं और इन्हीं से आप लोगों के जो 10 मार्क्स हैं वो पक्के हो जाएंगे। इंपॉर्टेंट chapters आप लोगों के साथ शेयर किए हैं, जैसे कि मैंने वीडियो के शुरू में बताया, जस्ट वही chapters जो इंपॉर्टेंट है आप लोगों को बस यही करने हैं। देन चलती हूँ मैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ, यानी हमारा सेक्शन 2 स्टार्ट हो चुका है जिसमें हमें ट्रांसलेशन करनी होती है या सिंपल इंग्लिश लिखनी होती है। क्वेश्चन नंबर 3 में हम लोगों के पास जो इंपॉर्टेंट chapters हैं वो आप लोगों को शो हो रहे हैं। Chapter 1, chapter 2, chapter 4, chapter 6, chapter 9, chapter 10 and chapter 12। ये chapters इंपॉर्टेंट हैं ट्रांसलेशन के लिए, आप लोगों ने यही करने हैं। और हमारे पास एक ही पैराग्राफ दिया होता है और उसी की हमें ट्रांसलेशन करनी होती है और उसके जो कुल मार्क्स होते हैं वो 8 होते हैं। देन क्वेश्चन नंबर 4 जिसमें समरी पोइम करनी होती है या तो स्टांजा करना होता है। स्टूडेंट्स जो हैं वो ज़्यादातर समरी पोइम करते हैं। तो इन दोनों के लिए जो इंपॉर्टेंट chapters हैं वो चैप्टर 3, चैप्टर 5 एंड चैप्टर 8, इनमें से ही पोइम्स आती होती हैं। तो आप लोगों ने ये तीनों चैप्टर ही करने हैं और उनके जो कुल मार्क्स समरी के होंगे या स्टांजा के होंगे वो 5 मार्क्स होंगे। देन हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ, और वो बाय मिस्टेक यहाँ पे 6 लिख दिया गया है लेकिन यहाँ क्वेश्चन नंबर 5 आता है। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 5 में हमारे पास या तो ऐसे रिक्वायर्ड होता है या तो पैराग्राफ करना होता है। ऐसे भी हमारे पास 3 होते हैं और उनमें से एक करना होता है, और पैराग्राफ्स भी 3 होते हैं और उनमें से एक करना होता है, और दोनों के 15-15 मार्क्स होते हैं। तो आप लोग अपनी मर्ज़ी से कोई भी कर सकते हैं। और इसमें बेसिकली जो ज़्यादा स्टूडेंट रिकमेंड करते हैं वो ऐसे को करते हैं, तो आप लोग अपनी मर्ज़ी से कोई भी कर सकते हैं इसमें, क्योंकि दोनों के मार्क्स इक्वल होते हैं। तो पैराग्राफ जो होता है वो 150 टू 200 वर्ड्स का करना होता है।
Then question number six, sentences into indirect form, इसके फाइव मार्क्स होते हैं। Then question number seven, pair of words करने होते हैं, हमारे पास ये आठ होते हैं और उनमें से हमें फाइव करने होते हैं और इनके कुल मार्क्स भी फाइव होते हैं। Then question number eight, translate into English, English में ट्रांसलेशन करनी होती है, हमारे पास उर्दू में एक पैराग्राफ होता है और उसके आठ मार्क्स होते हैं। सो स्टूडेंट्स, मैंने आप लोगों को इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी बता दिए हैं, pairing scheme भी बता दिया और paper pattern भी बता दिया है।